एक गाना तो आप सुने ही होंगे कि आइये ना बिहार में ठोक देंगे कट्टा कपार में। इनके द्वारा जानकारी दिया जा रहा है कि दो बेखौफ अपराधी आए और गोली मारकर चले गए। अभी हम बिहार Begusarai जिले के अंतर्गत खंजहाँपुर पंचायत में है और खंजहाँपुर पंचायत में बेखौफ अपराधियों के द्वारा एक ऐसा दुर्घटना सामने आया है जिसे कहने और जिसे सुनने में काफी शर्म आएगा। एक बात आपको मैं बता दूं कि एक गाना तो आप सुने ही होंगे कि आइये ना बिहार में ठोक देंगे कट्टा कपार में, वैसा ही एक सामना आया है। अच्छा, पहले हम इनसे बातचीत करेंगे। अच्छा, क्या मामला था?
घर से लड़का हमारे के लिए खाना पीना खा को रोड पर गए है। हमें घर में रहे हैं, कोई घर में नहीं है हमारा। घर जब देखा है गोली वहाँ फूट गया, फट देम कर गया, तब हम जाके गया तो कुछ भी नहीं है। वहाँ गाड़ी लगल है, दो गो लड़का है और लड़का को गलमोछी लगा है, हम नहीं चिन्हती है। हमारे लड़का के देखा हम धरफड़ कर को सब फैमिली हम उठाते हैं, कानते पीटते हैं। उस समय इतना देखा गाड़ी भाग गया।
अच्छा, लड़का का नाम क्या था?
धर्मेंद्र कुमार।
धर्मेंद्र कुमार। अच्छा, उसे गोली लगा तो मौके पर ही मौत हो गया या फिर अस्पताल ले गए उस बात इलाज के क्रम में मौत?
अस्पताल ले गए।
अस्पताल ले गए थे, रास्ते में ही हो गया।
रास्ते में डेथ हो गया।
रास्ते में ही डेथ हो गया। अब आपको हम बता दें कि कुछ लोगों के द्वारा यह बताया जा रहा था, जानकारी दिया जा रहा था कि वह खुद से ही गोली मार लिया खुद को। और आपको हम बता दें कि इनके द्वारा जानकारी दिया जा रहा है कि दो बेखौफ अपराधी आए और गोली मारकर चले गए। अच्छा, क्या क्या मामला था जो उन्हें गोली उन्हें गोली खाना पड़ा? उनके साथ किन्हीं के दुश्मनी था?
हमरा लड़का पाँच बजे में आए को हमरा धमकी घर पर दे गया। हमार पति ससुर देर कोई भी नहीं है। हमरा कहा कि जे बेटा कैसे कैसे करे हो, हम कहलिए हम नहीं जाने हियै, हम तोहर बेटी ज़बरदस्ती बात विचार करे ही को हम नहीं जाने हियै कि कहाँ करे छौ, तो धमकी दए के जाइ छौ, से हमरा कोई नहीं के गार्जियन, गार्जियन हमर नहीं ही के नहीं तोहर बेटा बात करै छौ। कहलिए हमें नहीं जानै छियै। इतने बात होलै, तकर बाद ओ चलि गेलै। हमर बेटा गेलै ओहिजा, तकर बाद पाँच बजेके बाद तब अयलै हियाँ घर पर अयलै, बस वहाँ पर जाके बस बाजीके बाद तब घटना हो गेलै।
अच्छा, प्रेम प्रसंग का मामला है क्या?
हाँ, प्रेम दोनों के जन्म संगति है।
अच्छा, कौन है उनके घर वाले? वो लड़की कहाँ की है?
लड़की जे बगल के है, मुस्लिम है।
अच्छा, कौन कौन धमकी देने थे आए थे आपके घर पर?
ओकर दादी है, ओकर चाची है, ओकर माय है, ओकर पप्पा है नसीम।
अच्छा, धमकी दिए थे, ए, क्या बोले थे वो धमकी में? किस प्रकार का धमकी दिए थे? एक होता है कि समझा लीजिए, एक होता है कि मार डालेंगे, किस प्रकार के दिए थे?
ओ कहलकै हमरा बेटी से एना एना करै छौ तोहर बेटा हमें मारि देबौ, एना करतौ मारल जैतौ।
पर जैसे कि आप यहाँ का माहौल देख सकते हैं। अब इनकी माँ जो थी, अच्छा वो कितना उम्र का था, कितना मैक्सिमम कितना साल हुआ होगा?
अठारह।
18 साल की उम्र में गवा बैठे अपना जान। अभी मुझे लगता है सही से दुनिया भी नहीं देखे और इस दुनिया को छोड़कर जाना पड़ा। अच्छा, आप उनके भाई हो ना बाबू? भाई हो, क्या नाम हुआ? अच्छा, तुम्हें इसके बारे में कुछ जानकारी है तुम्हारे भाई के का?
नहीं।
कुछ जानकारी नहीं है। और ये तो युवा है, बच्चा है और इन्हें कुछ जानकारी नहीं है। अच्छा, उसके बाद मौत होने के बाद कुछ एफआईआर वगैरह किए या नहीं?
कल साँझ में करेगी।
कीजिएगा या फिर कर लिए एफआईआर?
कर लिए एफ I R.
FIR कर लिए। अच्छा, एफआईआर में क्या क्या लिखवाए हैं, उनके बारे में क्या लिखवाए हैं? प्रेम प्रसंग, प्रेम प्रसंग मामला में धमकी दिए हैं या फिर और कुछ?
वह धमकिए पर सब उ सब बात होलै।
हालांकि यह बोल नहीं पा रहे हैं क्योंकि कोई माँ का एक अगर बेटा, शायद मुझे लगता है किन्हीं माँ का हो, अगर बिछड़ जाए तो कितना दुख होता है ये आप समझ सकते हैं। अच्छा, क्या नाम हुआ आपका?
रामू दसानी।
क्या नाम? अ, अ, धर्मेंद्र कुमार के आपको कोई है?
चाचा है।
चाचा है। कैसा लड़का था धर्मेंद्र कुमार?
ठीक ठाक था।
ठीक ठाक था। अच्छा, प्रेम प्रसंग का मामला है तो आपको उनके प्रेम के बारे में कुछ पहले से मालूम था आपको?
हमको पहले से मालूम नहीं था। कल हम उसको संस्कार करके आए तो उसके मोबाइल को छेड़छाड़ किए, तब हमको पता लगा। तो उसको मम्मी को हम पूछे तो उसको मम्मी बोला कि जे पाँच बजे शाम को वो लड़की को पापा आया था और धमकी दिया था कि अपना लड़का को समझा लीजिए, नहीं तो हम उसको मरवा देंगे।
मरवा देंगे, सरेआम कह कर गए।
अरे हम कह गए थे।
उसके बाद आप उनसे बातचीत करने के प्रयास नहीं किए कि क्यों मरवाए भाई? जो गलती था आप गलती एक्सेप्ट करते, बातचीत होता उस पर।
वो घर छोड़ के भाग गया, घर पर कोई नहीं है।
घर छोड़कर भाग गया,
गोली मार करके और घर छोड़ के भाग गए।
अच्छा, प्रशासन के द्वारा अभी तक क्या आश्वासन दिया गया?
प्रशासन को तो अभी तो कुछ नहीं हुआ है, कुछ नहीं लिखा। एफ आई आर करके आए हैं शाम को, उसके बाद वो बुलाया है थाना पर, फिर जाते हैं क्या होता है नहीं होता फिर बाद में बताएंगे।
यानी कि अभी तक इस पर कोई भी कार्रवाई नहीं किया गया। अच्छा, आप क्या कहना चाहेंगे?
हम तो सर यही कहना चाहेंगे, हमरा वो सर बेटा था और जब ये सब घटना जब हो गया तो हम चाहेंगे कि पुलिस को जितना जल्द से जल्द हो सके उसके उसके ऊपर कार्रवाई की जाए।
जितना जल्द से जल्द हो।
जितना जल्द से जल्द।
जैसे कि यहाँ का मूवमेंट तो आप समझ रहे हैं कि उनके आंखों में भी आंसू कितना आ रहा है और इस तरह से बेखौफ आकर मार कर चले गए और इस पर प्रशासन के द्वारा अभी तक कोई कार्रवाई नहीं किया गया। और आपको हम बता दें, बिहार का सिस्टम कहीं ना कहीं धीरे धीरे भ्रष्ट होते जा रहा है। अगर इस पे कोई कार्रवाई नहीं किए तो पूरे भ्रष्ट हो जाएगा। हालांकि इसके बारे में आपका क्या राय है कमेंट करके जरूर बताएं। तो इसी तरह का न्यूज़ पाने के लिए जुड़े रहें BBL NEWS के साथ। धन्यवाद।